कभी मूवी डेट तो कभी डिनर डेट कभी कोजी फोटोज तो कभी लंबी विकेशन जी हाँ ये तो सब को पता है कि रितिक और सुजैन का डिवोर्स हो चुका है लेकिन डिवोर्स के बाद भी ऐसी फ्रेंड्शिप लोगों के जहन में कई सवाल खड़े कर देते हैं सवाल आने भी लाजमी है क्योंकि डिवोर्स के बाद भी रितिक और सुजैन को कई बार रुमैंटिक डेट पर साथ देखा गया है लोगों को उम्मीद होने लगी थी कि शायद रितिक और सुजैन का पैच अप होने वाला है लेकिन अब इन सारी उमीदों पर रितिक ने पानी फेर दिया है जी हाँ रितिक रौशन ने सुजैन खान के साथ रिष्टों को लेकर कहा है कि सुजैन और मैं दोस्त हैं हम अभी भी प्यार करते हैं और एक दूसरे की परवाह भी करते हैं यही कारण है कि हम अकसर साथ निजर आते हैं लेकिन इसका मतलब ये नहीं हम दोनों में पैच अप होने वाला है रितिक रौशन की तरह सुजैन का भी यही कहना है मीडिया को दिये इंटर्व्यू में सुजैन ने कहा था हम अपनी जिन्दगी के उस स्टेज पर पहुँच चुके थे जहां हमने तै किया कि हमारा अलग रहना ही बहतर होगा ये जरूरी है कि नकली रिष्टा निभाने के बजाए आप सच्चाई से वाकिफ रहें बता दें कि रिष्टिक सुजैन ने एक दूसरे को काफी समय तक डेट करने के बाद 20 दिसमबर 2000 को शादी रचाली थी शादी के 13 साल बाद इन्होंने 2013 में एक दूसरे से अलग होने का फैसला लिया था